दुनिया के चौकाने मारे अंसुल्चे रहसिया जी हाँ आज के समय में विज्ञान ने बहुत तरक्की की है साइंस में हमें कई सारे दुनिया के रहसिय बताए हैं लेकिन कुछ रहसिय ऐसे हैं जो अभी तक मिस्ट्री ही बनी हुए है और इन रहसियों का जवाब विज्ञान के पास भी नहीं है तो आए बिना देर की ये जानते हैं दुनिया के कुछ ऐसे ही अंसुल्ची रहसिया नमबर वन तैरते पत्थरों का रहसिया जी हाँ हिंदू पौरानिक कताओं में बताया गया है कि श्री राम ने अपनी पत्नी सीता को रामर से बचाने के लिए श्री लंका पहुशने के लिए एक फ्लोटिंग पुल का निर्माल करवाया था या फ्लोटिंग ब्रिच राम सेथु या एडम ब्रिच के नाम से भी जाना जाता है या पुल कूरी तरह से फ्लोटिंग पत्थरों से बना हुआ है लेकिन चौकाने वाली बात या है कि शेत्र के आसपास मौजूद सभी पत्थरों में कुछ पत्थर सामानने इस्थिती में है लेकिन जब हिने पानी में डालते हैं तो या तैरते हैं इसका बहुत वैग्यानिकों द्वारा अध्यन क्या जा चुका है लेकिन वेग्याने कि इसके पीछे के रहसे को अभी तक सब के सामने नहीं ला सके महावाली पूरम में एक विशाल चटान की तीवर धलान पर एक पत्तर रखा हुआ है जिसे देखने पर यह लगता है कि अब पत्तर कभी भी लुड़क सकता है इस चटान के बीस पूड़ उपर होने का अनमान भी है यहां के लोगों का यह मानना है कि अब भगवान सरीकρίष्ण का माखन का मटका था जो असमान से गिरा था यह देखने के लिए लोग दूर दूर से यहां पर आते हैं परेटक ये देखकर आश्यर चकित हैं कि अचटान आखे कैसे रुका है धलान के उपर 1908 में अंग्रेजी सरकार ने इसे हटाने की बहुत कोशिश की लिकिन वो इसमें नाकाम रहे अगला भानगर्ड का किला यदि आपने अपने दिमाग से पूर प्रेट और आत्माओं के विचारों को हटा दिया है तो आपको भानगर्ड फोल्ड सोचने पर मजबूर कर देगा यह राजस्तान के अलवर में स्थित है यहां के लोगों और परेटकों द्वारा यादी बताया गया है कि यहां पर कुछ संदिक्त घटनाई हुई है यहां किला, सुंदर, वास्तुकला, हवेली, मंदिर, खंडहर जैसे चीजों से सजा हुआ है यहां लोगों के लिए देखने के लिए यह किला खुला भी है और कई परेटकों ने यहां यहां भी सुगार किया कि उन्हें आत्मा की आहट सुनने को मिलती है यहां भी यहां पर माना गया है कि जो भी रात में वहां गया वो कभी वापस लोट कर नहीं आया भारती पुरतत विभाग ने यहां पर एक चेवतावनी का बोर्ड भी लगाया है जिस पर साफ साफ लिखा है कि सुर्यास्त के बाद और सुर्युदय से पहले इस किले में जाना मना है अगला दा टांसिंग प्लेक जिहां स्टार बग शहर में सन 1518 में गर्मियों के दिनों में एक महिला ने सड़क पर भयानक तरीके से नाचना शुरू कर दिया और रुखने का नाम ही नहीं लिया कब दिन से रात हो जाती और कब रात से दिन लेकिन महिला नाचती ही रहती इस महिला के साथ एक सब्ता में 34 अन्य महिलाओं ने भी नाचना शुरू कर दिया यह संख्या एक महिला में 400 तक पहुँच गई लेकिन महिलाओं नहीं होगी इन महिलाओं को देखकर यही लगता था कि इनमें किसी आत्माओं ने वास कर लिया है नाचने का नाहीं कोई मौका था और नाहीं कोई वज़ा महिलाओं के नाचने नाचने इतनी बुरी हालत हो गई कि कई महिलाएं तो मौत के मुं में भी समा चुकी थी। इन्हें रोकने के लिए धार्मिक पूर्यूतों को बुलाया गया और साथी साथ इस्तिती को नियंत्रन रखने के लिए डॉक्टरों और वैक्यानिकों को भी बुलाया गया। इस घटना पर सभी लोगों का अलग-अलग मानना था कोई कहता था कि यह भूत प्रेतों से जुड़ी घटना है तो कोई कहता था कि यह सब कोई मासिक रोगी हो चुकी हैं पर आज तक इसके पीछी का कारण समझ में नहीं आया कि आखिर वजा थी क्या। अगला नासका लाइंस दक्षणी पेरू जी हाँ पेरू में स्थित इस रेगिस्तान में कुछ इस तरह की आकरतियां बनी हुई हैं जो चौकाने वाली हैं या मनुश्यों, पौधों और जानवरों की लगती हैं इसके अलावा यहाँ पर सीधी रेखाएं भी देखने को मि मुझूद हैं यह लाइने करीब 500 वर्ग किलो मीटर में फैली हैं हेलिकॉप्टर की मदद से इन्हें और साफ साफ देखा जा सकता है इसके बारे में ऐसा भी कहा जाता है कि यह दूसरी ग्रह से आई हुए पर जीवियों का किया हुआ काम है जिसके चलते सता पर इतनी सारी सनरचनाय बनी हुई है अगला खिसकते हुए पत्थर जिहां डेथ वैली कैलिफोनिया की अगटना है डेथ वैली के नाम से कुख्यात इस जगां पर सैकडों पत्थर मौजूद है इस सूखे मरुस्थल पर अलग अलग वजन के यह पत्थर बड़े रहस से मई ढंक से जैसे वो घसीटे हुए आगे की तरफ बढ़ रहे हैं उनके पीछे लंबी लकीर मौजूद है यहां मौजूदा नजारा कुछ ऐसा है कि आप देखकर हैरान हो जाएंगे किसी इनसान या जानवर के जरिये इन पत्थरों को घसीटने के सबूत नजर नहीं आते क्योंकि व पत्थर के साथ ऐसा कुछ हो रहा है अगला क्लियो पार्ट्वरा रानी की मौद का रहस्य जी हां बिश्र की रानी क्लियो पार्ट्वरा की मौद सिर्फ 38 साल की उम्रे में ही हो गई थी यह रानी बहुत ही खुबचूदत और आकरशक पहला थी इस रानी की मौद कैसे तो किसी का मानना है कि अगस्तस ने क्लियो पार्ट्वरा की हत्या करती थी अगला जैक दरीपर जीहां लंदन में रहने वाले इस व्यक्ति के बारे में अभी तक कोई सही से नहीं पता पाई इसे लंदन में सीरियल किलर के रूप में जाना जाता है ये एक रहस्य मई पाया कि ये कैसा दिखता है या अभी तक रहस्य ही बना हुआ है कि जैक दरीपर कैसा दिखता था वो उसकी हाइड कितनी थी जैक दरीपर से प्रेरित होकर कई फिल्में भी बनी हुई है और इस पर कई सारी किताबें भी लिकिन या अभी तक रहस्य है कि जैक दरीपर आख अगला देवल फूट प्रिंट्स जिहां पशिंत दक्षणी पश्यमिग्लैंड के डेवोन में 19 सदी में करीब 400 मिल तक जम्य बर्फ पर एक अजीबो गरीब निशान देखे गए थे या अब तक रहस्य है विशेशक्यों द्वारा ये बताया गया है कि ये निशान कंगारों के बैर का भी हो सकता है या फिर कोई दानों यहां से गुजिरे होंगे कारण चाहे जो भी हो या अब तक सिर्फ एक रहस्य ही बना हुआ है